पहला सवाल मेरा राजीव जेटली आपसे है, जब रोजगार ही नहीं है उस स्थिति में पचहत्तर फीसदी रोजगार स्थानीय लोगों को देने का वादा किस आधार पर?
रोहित जी, पहले मैं आपको थोड़ा सा आपने पैकेज दिखाया, मुझे समझ नहीं आया कि ये भी congress है क्या, वो congress नहीं है तो, क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने लगभग अभी एक महीना पहले एक स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा कि ये जो कानून है इसके लिए तो मैं एक्सरसाइज कर रहा था, ये मैं लेकर के आना चाहता था और हमने इसका प्रावधान भी कर दिया था। आज शैलजा जी दिखा रहे हैं आप, तो मुझे हैरानी हो रही है कि congress वो है या congress शैलजा जी है, स्टेटमेंट इनकी मानी जाए या उनकी मानी जाए। रही बात आपकी नौकरियों की, देखिए एक प्रदेश haryana ऐसा है जिसमें पूरे केवल भारत से नहीं विश्व भर से आकर लोग नौकरी पाते हैं और हर व्यक्ति यहाँ पर जिसके पास जो स्किल होती है उसी आधार पर यहाँ नौकरी मिलती भी है और बड़े स्तर पर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी हुई है। लगभग हमने दो तीन समिट करे, उस समिट के बाद तीन तीन हजार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आई है और नौकरियों की कोई अभाव नहीं है, नौकरियां यहाँ पर पैदा हुई हैं। और अभी तो आपने देखा होगा सीएमआई का डेटा भी आया जिसके अंदर ये बात दिखाई गई कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट घटता चला जा रहा है, चाहे केंद्र की बात करें या प्रदेश की बात करें। तो हम ये कहते हैं कि हाँ, अगर कोई चीज अपडेट हो रही है, अपडेट का मतलब अगर आपके माध्यम से कंपनियां अपडेट कर रही हैं कि कितने ऐसे युवा हैं वहां पर जो प्रदेश से ताल्लुकात रखते हैं, और गौर कीजिए आपने अभी थोड़ी देर पहले अपने पैकेज में दिखाया लेकिन इसमें यह बात नहीं बताई कितने युवा ऐसे हैं यहां पर जो स्किल्ड हैं और नौकरी पा रहे हैं। मैं अनस्किल्ड की बात नहीं कर रहा हूं, ये इसमें प्रावधान दिया है कि अगर स्किल्ड लेबर है और कंपनी को लगता है कि मेरे अनुकूल हैं तो उनको आप जॉब देंगे। अगर आपको लगता है कि एक ही जगह से बहुत सारी नौकरियां नहीं देनी, क्योंकि कई बार वहां पर यूनियन बाजी होती है, जिस तरीके से congress में आपने देखा होगा मारुति में जिंदा जला दिया गया था, होंडा का प्लांट था, उसमें किस तरीके से कांग्रेसी लीडरों ने तहलका मचाया था, सरेआम जैसे कत्लेआम हुआ था वहां पर, वो सबने देखा था।
सर, इसका पचहत्तर परसेंट आरक्षण से क्या लेना देना है?
वो माहौल ना बने इसके लिए भी हमने एक प्रावधान किया है कि दस प्रतिशत युवा उस जिले से हो।
ये एक अलग विषय है ना जेटली जी, जो आप कह रहे हैं वो एक अलग विषय है। मेरा सवाल यह है, एक तरफ आप इस बात का दम भरते हैं कि दुनिया भर के लोग haryana में आके नौकरी पाते हैं, दूसरी तरफ आप उनको कह रहे हैं कि मत आओ क्योंकि हम पचहत्तर परसेंट लोकल को आरक्षण देंगे। आपको लोकल आदमी चाहिए कि लायक आदमी चाहिए?
हमें लायक चाहिए, अगर लोकल लायक है तो उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता, इसीलिए स्किल्ड शब्द बार बार उसमें मेंशन किया गया है। और जब कंपनियों को यह कहा गया है कि आप डेटा मेंटेन करेंगे तो इसका मतलब यह है कि हम भी चेक करना चाहते हैं कि हमने कितने युवाओं को स्किल्ड कर दिया है, कितने ऐसे युवा हैं जो सक्षम होकर बाहर निकले हैं। वो डेटा तो आपके पास भी आएगा कल को रोहित जी, वो डेटा तो आपके हर पोर्टल पे अवेलेबल होगा, पर लोकल प्रशासन के पास अवेलेबल होगा, वो भी बताएगा कि haryana का कितना युवा स्किल्ड है और कितना अनस्किल्ड है।
हम्म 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 हम्म
अरे हम तो और ट्रांसपेरेंट हो गए, हम तो ये कहते हैं कि कम से कम दिखाइए हमने क्या क्या अचीवमेंट की है।
हम्म हम्म।
अगर हमने यूनिवर्सिटी खोली है, स्किल्ड यूनिवर्सिटी खोली है, तो उसका क्या प्रभाव पड़ा है। लेकिन मैं दूसरी बात कोट करूं, जब भी आपके दिमाग में बात आती है ना haryana का, haryana का बिहार का रहने वाला बिहारी भी हरियाणवी है, उत्तर प्रदेश से आने वाला व्यक्ति भी हरियाणवी है, साउथ से आने वाला व्यक्ति भी हरियाणवी है।
सर, ये तो आप अभी कह रहे हैं ना, जब वही बिहारी या वही haryana, वही बिहारी हरियाणवी या वही उत्तर प्रदेश वाला हरियाणवी जाएगा नौकरी मांगने और उसको यह कहा जाएगा कि नहीं हम पहले लोकल को तरजीह देंगे, तब क्या कीजिएगा?
अरे ये मतलब नहीं है कि haryana का मतलब जिसके पास डोमिसाइल है वो हरियाणवी है।
congress की प्रतिक्रिया, वो कह रहे हैं कि कुमारी शैलजा कुछ और बोलती हैं और भूपेंद्र सिंह हुड्डा कुछ और बोलते हैं।
देखिए, नमस्कार। सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि बीजेपी की पुरानी आदत है कि अपना ध्यान भटकाना, मुद्दों का जवाब ना देना, सिर्फ लेफ्ट राइट की बात करना, और ये जो कानून आया है ये सिर्फ उसी दिशा में एक कदम है। इनको ना तो रोजगार देना है haryana को, ना ही इनको पता है इससे कुछ होगा। ये सिर्फ मुद्दों को भटकाना चाहते हैं। ये असली बात जो आपने बोली, मैं आपको बधाई दूंगा कि आपने बिल्कुल मुद्दे की बात की, जो उप मुख्यमंत्री से पूछा कि kisan andolan से भट, ध्यान भटकाने की आदत है इनकी, वो एक कोशिश है। असली मुद्दे जो हैं, महंगाई है, पेट्रोल है, डीजल है, एलपीजी है, सीएनजी है, पीएनजी है, बेरोजगारी है, ये सब उन चीजों से ध्यान हटाने के लिए हम दूसरे मुद्दों को डिस्कस करें, हम इनकी बातों को डिस्कस करने लग जाएं कि देखिए ये ठीक है या गलत है। असली मुद्दों पे ध्यान ना आए, ये इनकी कोशिश है और ये इसी तरह का कदम है। जो जेटली साहब कह रहे थे कि congress इधर बोलती है उधर बोलती है, जेटली जी मैं आपसे एक निवेदन करूंगा कि आप सिर्फ और सिर्फ मुद्दों की बात कीजिए, congress की चिंता छोड़ दीजिए, congress अपनी चिंता खुद कर लेगी। आप ये बताइए कि आपने पिछले सात साल में आज तेईस रुपए और अट्ठाईस रुपए पेट्रोल पर और डीजल पर इन एक्साइज ड्यूटी क्यों बढ़ाई? आप ये बताइए कि जब पूरे देश में जो हमें सी जो आता है एलपीजी, जो सऊदी अरेबिया अरब का से आता है, उस का रेट आधा होने के बावजूद, उसके आधे रेट के बावजूद भी, उसके आधे रेट के बावजूद भी आप हमें डबल रेट पे एलपीजी सब्सिडाइज सिलेंडर क्यों बेचना चाह रहे हैं?
चलो एक बात तो क्लियर हो गई कि कानून पे चर्चा नहीं करना चाहते हैं। एक बात तो क्लियर हो गई, कुमारी शैलजा की बयान का खंडन कर रहे हैं इन्हीं के प्रवक्ता यहाँ बैठ के।
देखिए, दे, दे, देखिए जेटली साहब, आप कृपया धैर्य के साथ सुनिए, बड़ा अच्छा लगेगा मुझे। मैं आपकी बीच में मैंने बिल्कुल टोका टाकी नहीं की थी, मैं भी नहीं करूंगा आपके आगे।
नहीं नहीं, मैं उस बेचारी आपकी शैलजा जी का वो सोच रहा हूं।
मैं आपको ये कह रहा हूं, देखिए, कोई मैं मुझे ये बेचारी शब्द से बहुत आपत्ति है। आपको शायद ये आपकी भाषा है, शायद आपकी सोच है जो बिल्कुल आपत्तिजनक है। मुझे लगता है कि आपको इस मामले में एक ग्रेजुएशन की जरूरत है।
अरे यार, आपके आपने गर्दनें तोड़ के भगा दिया अपने
चलिए एक सेकंड, शैलजा
प्लीज दू,
कार्यकर्ताओं को, अपने प्रदेश
जी को,
दूसरों के बारे में
अध्यक्षों को,
भूपेंद्र सिंह हुड्डा को थोड़ी
सम्मान कीजिए,
आपको बेचारा शब्द से क्यों नफरत है?
देर के लिए छोड़ देते हैं, बाहर कर देते हैं डिबेट से।
दू, दू, दूसरे नेताओं का सम्मान करना सीखिए।
एक सेकंड पुनिया जी।